जय माता दी दोस्तों, नवरात्रि के चौथे दिन पढ़ें माता कूष्माण्डा की कथा। हिंदू समाज में हर वर्ष विभिन्न प्रकार के पर्व मनाए जाते हैं। विभिन्न पर्वों की विभिन्न मान्यताएँ हैं। इसी के साथ ही हिंदू समाज में नवरात्रि का पर्व भी देवी पूजा के लिए बेहद महत्वपूर्ण माना जाता है। नवरात्रि के इन नौ दिनों में नौ देवियों की पूजा अर्चना की जाती है। इन नौ दिनों में भिन्न भिन्न पूजा विधि तथा कथाएँ की जाती हैं। आज हम आपके लिए नवरात्रि के चतुर्थ दिन की कथा लेकर प्रस्तुत हुए हैं। नवरात्रि के चतुर्थ दिन की कथा आपके नवरात्रि के पर्व को मंगलमय बनाएगा। नवरात्रि का चौथा दिन माता कूष्माण्डा को समर्पित है। अपनी मनमोहक मुस्कान से इस ब्रह्मांड का निर्माण करने के कारण इन्हें देवी कूष्माण्डा के नाम से भी विख्यात किया गया है। जिस समय सृष्टि का निर्माण नहीं हुआ था तथा चारों ओर अंधकार का वास था, तब देवी कूष्माण्डा ने ही अपनी ईषत् हास्य के माध्यम से ब्रह्मांड की संरचना की। उनकी इस अद्भुत लीला की वजह से उन्हें सृष्टि की आदि स्वरूपा या आदि शक्ति का नाम दिया गया है। देवी कूष्माण्डा की अष्टभुजाएं हैं, इसलिए उन्हें अष्टभुजा देवी भी कहा जाता है। देवी कूष्माण्डा अथवा अष्टभुजा के हाथों में क्रमशः कमंडल, धनुष बाण, कमल, पुष्प, अमृतपूर्ण कलश, चक्र तथा गदा है। इसके साथ ही देवी कूष्माण्डा के आठवें हाथ में सिद्धियों तथा निधियों को प्रदान करने वाली जपमाला धारण है। देवी कूष्माण्डा का प्रिय वाहन सिंह है। देवी कूष्माण्डा को कुमड़े की बलि अत्यंत प्रिय है। संस्कृत भाषा में कुमड़े को कुष्मांड कहते हैं, इस कारण भी देवी को कूष्माण्डा कहते हैं। देवी कूष्माण्डा का सूर्यमंडल के अंदर लोक में निवास करती है। सूर्यमंडल में निवास करने की शक्ति मात्र इन्हीं देवी के पास है। इनका तेज सर्वव्यापी है। जगत का हर प्राणी मनुष्य इन्हीं के तेज से उज्जवल है। इनकी कांति, ओज तथा दिव्य स्वरूप सर्वलोक में उजागर है। ब्रह्मांड का कण कण देवी कूष्माण्डा की शक्ति का प्रतीक है। देवी कूष्माण्डा की सच्चे मन से पूजा करने वाले भक्तों को शक्ति तेज प्राप्त होता है। यह देवी भक्ति तथा सेवा से प्रसन्न होकर आशीर्वाद तथा मनोकामना को सिद्ध करती है। तो दोस्तों, ये थी कूष्माण्डा की कथा छोटी सी।
कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखिए। पूरी देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद। लाइक शेयर जरूर कीजिए।